तो आज हम जो विशेवर बात करेंगे ना वो वजबन से बहुत ज़्यदा पढ़ा है मगर उसके बारा में थोड़ी कम ही पता है तो चलो आज हम शुरू करते हैं जो रोमान्स लेटर ना तो वो शुरू आये रोमान्स की दिश्व में तो रोमान्स की लोग इससे इस्तमाल करते हैं काउंटिंग में उस टाइम आडिशन सब्ट्राक्शन सभी मेथोड में इसका इसतमाल की अधाता मगर इंडियन सिस्टम की फिरही जिसे हम एक्जैंबू लेते हैं थ्री के बाद हम जी रो लगा देंगे दो थाटो हो जाएगा इसके बाद और एक जिरो रो माम नंबर में कोई नहीं मगर एक लेते हैं पाइप फाइब का मतलब है रोमांस में भी मगर हम लेखेंगे 55 तो डबल भी लेख देंगे नहीं ऐसा नहीं होता है इसी तरह ही कुछ इंट्रेस्टिंग फ्याक्ट है रोमांस नमबर में उसके बारे में आज हम पढ़ाई करेंगे जो और एक एक्जेमू लेख सकते हैं कि हमाँ एल एल का मतलब होता है 50 अगर हम लेखेंगे ल एल इल का मतलब क्या हो जाएगा 50 50 100 नो तो अभी हम देखेंगे कैसे हिंदू आरभिक नमबर को रोमांस में लेखते हैं एक को हम लेखते हैं आई 5 को हम लेखते हैं B 10 को हम लेखते हैं X 50 को हम लेखते हैं L 100 को हम लेखते हैं C 500 को हम लेखते हैं D 1000 को हम लेखते हैं M अभी हम देखेंगे सब्ट्राक्शन के कुछ नियम जो हम रोमान नमर में इस्तमाल करते हैं तो अगर एक भेल्यू लिखा होगा उसके लेट में एक छोटा सा भेल्यू होगा उसके राइट में बड़ा भेल्यू होगा राइट सेड में बड़ा भेल्यू होना चाहिए तो अभी हम क्या करेंगे ना उसका जवाब पाने के लिए उस दो बेल्यू को सब्ट्राक्ट करेंगे अगर हम सब्ट्राक्ट कर देंगे तो हमें रोमान नमबर आ जाएगा और एक नियाम है बत्रो याद रखना कि हम कभी भी एक डिजीट को रोमान में तीन बार ही लिख सकते हैं उसके जाधा नहीं लिख सेते हैं तीन बार ही लिखना उससे ज़्यादा नहीं लिखना अभी हम उस पर एक्जम्पल दखेंगे देखो फोर फोर इस गोलो आई भी भी हाज हायर भिलू आई हाज लोयर सो फाइब माइनस वान इस गोलो फोर इन रोमांस आई भी बतलो भी हायर भिलू है इसलिए उसे राइट लिखा गया है तो हम क्या करेंगे ना भी से आई को सब्ट्राट करेंगे तो फाइब माइनस वान इस इकोल दो फोर तो हम लिखेंगे आई भी सब्ट्राक्शन के रूल जानने के बाद अब हम जानेगे आडिशन का रूल जिसे सब्ट्राक्शन में होता था जहां पर राइट एंड साइड में एक लेटर रहता था जो की बड़ा होता था और लेफ्ट साइड में चुटा मगर यहां पर क्या होगा ना लेफ्ट में छोटा नमबर रहनना चाहिए तभी हम दोनों को आड़ करके एक रोमान नमबर पा सकते हैं तो इसे आसानी से समझने के लिए एक एग्जामपल दियागा है चलो देखते हैं एक्जामपल को दियान से देखो 6 6 is equal to VI in roman system V has higher value and I has lower value so V right side में है I left side so we add them to get number like that 41 40 plus 1 in roman excel r अभी हम केंगे कि हम कैसे रोमान नमबर को अपनी डेली लाइफ में इस्तमाल करते हैं देखो हम अभी हम देखे हैंगे कई बार कि जो कलक होता है ना वाल में लगता है वहां के number ना रोमान्स में होता है इसके बाद हिस्ट्री में पढ़े होंगे बहुत बार कि राजाओं के नाम रानियों के नाम भी निमरल में होता था इसके बाद देखो यह बहुत important thing कि there are no zeros in roman numerals जिरो का इस्तमाल नहीं होता है अल्सो दे रोमान सिस्टम हाज फ्रक्शन इसे हम क्या केते हैं विनिश्या केते हैं roman numerals are sometime used as years the roman would sometime use roman numeral as the day of the week sorry यहाँ पर week का spelling गलत है हाँ झाल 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 जर प्क्क झाल लिए श्रट ठीख जेक हाँ झाल